तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हाल ही में रिलीज हुई सभी फिल्म की बजट और box office collection के बारे में, और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि ये सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पे हिट हुई या फ्लॉप। तो वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे शाहिद कपूर की Teri Baton Mein Aisa Uljha Jiya film की बजट और box office collection के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने 24 दिन में सिर्फ इंडिया से तिरासी करोड़ 28 लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो वही पूरे दुनिया भर से 140 करोड़ 28 लाख रुपए की, और इस फिल्म का बजट सिर्फ 60 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे हिट माना जा रहा है। तो वही दोस्तों बात करें यामी गौतम की article 370 movie की बजट और box office collection के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने 12 दिन में सिर्फ इंडिया से छप्पन करोड़ 35 लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो वही पूरे दुनिया भर से 80 करोड़ रुपए की, और ये फिल्म आज अपने तेरहवें दिन दुनिया भर से 3 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस तरह से इस फिल्म का 13 दिन का टोटल box office collection तिरासी करोड़ रुपया हो जाएगा और इस फिल्म का बजट सिर्फ 35 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को भी बॉक्स ऑफिस पे हिट माना जा रहा है। तो वही दोस्तों बात करें विद्युत जमवाल की क्रैक मूवी की box office collection के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म 12 दिन में सिर्फ इंडिया से 16 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। तो वही पूरे दुनिया भर से 22 करोड़ रुपए की, और ये फिल्म आज अपने तेरहवें दिन दुनिया भर से 1 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस तरह से इस फिल्म का 13 दिन का टोटल box office collection 23 करोड़ रुपया हो जाएगा और इस फिल्म का बजट 40 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप होता हुआ नजर आ रहा है। तो वही दोस्तों बात करें आमिर खान सर की प्रोडक्शन कंपनी के बैनर तले बनी फिल्म laapataa ladies की box office collection के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म 5 दिन में सिर्फ इंडिया से 5 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो वही पूरे दुनिया भर से 8 करोड़ 35 लाख रुपए की, और ये फिल्म आज अपने छठे दिन 1 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस तरह से ये फिल्म 6 दिन में दुनिया भर से 9 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की कमाई कर लेगी और इस फिल्म का बजट सिर्फ 5 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे अभी से ही हिट माना जा रहा है। तो वही दोस्तों बात करें अजय देवगन सर की शैतान फिल्म की एडवांस बुकिंग के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म के अभी तक पूरे इंडिया भर में 5,923 शोज रखे गए हैं और इस फिल्म का अभी तक टोटल इंडिया भर से पचपन हजार सात सौ पैंतालीस टिकट बिक चुके हैं और इस एडवांस बुकिंग से शैतान फिल्म ने अभी तक टोटल एक करोड़ तैंतीस लाख रुपए की कमाई कर ली है 6 मार्च के शाम के 4 बजे तक, और ये फिल्म 8 मार्च को रिलीज होने वाली है। और जिस तरह से इस फिल्म को देखने के लिए लोगों में क्रेज बना हुआ है, इस हिसाब से ये फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 10 से 12 करोड़ रुपए की कमाई कर सकती है, तो वही पूरे दुनिया भर से 15 से 17 करोड़ रुपए की। तो वही दोस्तों बात करें अक्षय कुमार सर और टाइगर श्रॉफ की आने वाली फिल्म bade miyan chote miyan की बजट के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 250 करोड़ रुपया है और ये फिल्म ईद के मौके पे रिलीज होने वाली है। और जिस तरह से इस फिल्म को देखने के लिए लोगों में क्रेज बना हुआ है, इस हिसाब से ये फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ इंडिया से 35 से 40 करोड़ रुपए की कमाई कर सकती है, तो वही पूरे दुनिया भर से 50 से 55 करोड़ रुपए की। पर दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पे कितने करोड़ रुपए की कमाई करेगी? आप लोग भी अपना राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।